नमस्कार आप देख रहे हैं DPP News और मैं हूँ आपके साथ साक्षी निर्वाण आए शुरुआत करते हैं आज की कुछ खास ख़बरों से SDM सदर के निर्देश पर राजस्व विभाग की टीम ने फुलिस के साथ मिलकर ग्राम समाज की दोसो बीघा जमीन को कराया कब्जा मुक्त दरसल बिजनो डीम उमेश मिश्रा के निर्देश अनुसार रविवार को थाना मंडावर शेत्र के गांग पुर्शोत्तमपुर में ग्राम समाज की दोसो बीघा जमीन को तहसील सर्वे एवं थाना पॉलिस के द्वारा कब्जा सदर मोहित कुमार का कहना है कि तहसील सदर में तहसील दीवस के दोरान जिलाधिकारी से ग्राम समाज की भूमी पर कब्जे की शिकायत की गई थी जिस पर जिलाधिकारी द्वारा ततकाल SDM सदर को भूमी को चिनहित करने एवं कब्जा मुक्त कराने की निर्देश दिये गए थे वही इस इक्रम में दविवार को तहसीलदार और नायब तहसीलदार के नेतरक में राजयस्व सहित थाना पुलिस द्वारा प्रभावी कादरवाही करते हुए दमीन पर बोई गई फसल को ट्रैक्टर से जुदवा कर दमीन खाली करा दी गई है वही SDM सदर का यह भी कहना है कि पिछले एक सप्तहा में लगभग 1500 बीगा से अधिक भूमी को कब्जा मुक्त कराया जा चुका है और आगे भी इसी प्रकार सरकारी भूमियों को कब्जा मुक्त कराने का भ्यान लगतार जारी रहेगा साथ ही यह भी चेतावनी दी गई यदि कब्जा मुक्त कराई गई भूमी पर कोई व्यक्ती फिर से कब्जा करता है तब उस पर कार्दवाही कराई जाएगी प्रश्यासन की इस कार्दवाही के बारे में आपके क्या विचार है कॉमेंट कर जरूर बताईएगा फल्हाल के खबरों में इतना ही आप देखते रहेए डी पी पी रीउस